हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज मैं आपको बताऊंगा एडोब स्कैनर को यूज़ कैसे करते हैं। चाहे आपको यूज़ करना है कोई भी फ़ोटो स्कैन करने के लिए, इसका जो स्कैनिंग है ना वो माइंड ब्लोइंग है। ऐसा है ना मतलब आप देखेंगे ना क्वालिटी तो बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे हमने तुरंत ही प्रिंट किया हुआ है। आप इसमें पीडीएफ बना सकते हैं, आप इसमें पीडीएफ को कन्वर्ट कर सकते हैं, इसमें बहुत सारे फीचर मिल जाता है। ठीक है, तो चलिए आइए मैं आपको इसे ओपन करके दिखाता हूँ और इसके बारे में जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें वो सारी मैं आपको बताऊँगा। तो सबसे पहले मैं एडोब स्कैनर को यहाँ से मैंने ऑन कर लिया है और ऑन करने के बाद जो है मैंने इसका बहुत ज़्यादा अब तक यूज़ किया है। मैं इसको पिछले एक साल से जो है मैं इसको कंटिन्यूसली यूज़ कर रहा हूँ, तो मुझे पता है जो इसके यूजेस बहुत ही आसान और सिंपल है। तो उसके लिए जो है मैं आप सभी को दिखाऊंगा, एक किताब है मेरे पास, या फिर मैं अगर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स दिखाऊं तो मैंने ऑलरेडी कई सारे डॉक्यूमेंट को यहाँ पे यूज़ किया हुआ है। तो यहाँ पे जो है शो ओनली द डॉक्यूमेंट्स भी आप कर सकते हैं यहाँ से, जिससे कि आपके फ़ोन में या फिर जितना लैपटॉप में जो भी आपके डॉक्यूमेंट है वो सभी आपको दिख जाएंगे। ठीक है, तो ये भी आप कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे मेरे सारे डॉक्यूमेंट शो कर रहे हैं, लेकिन मैं आप सभी को यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि अगर आप बुक की कोई प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप जाइए और क्लिक कीजिए और उसके बाद ये वाइट बटन पे आपको करना है सिंपली क्लिक। तो आप जैसे क्लिक करेंगे ये जो है यहाँ से एक इमेज को कैच कर लेगा। ठीक है, और अगर आप कोई फॉर्म लेना चाहते हैं, वाइट बोर्ड की पिक्स लेना चाहते हैं, तो वो सारे भी आपको फीचर यहाँ से मिल जाता है। बट मैं सिर्फ एक डॉक्यूमेंट्स की ले रहा हूँ, तो यहाँ से जो है मैं सिंपली क्लिक करके यहाँ से इसको जो ये दो इमेज हैं इसको यहाँ से क्या करूँगा, अगर मैं चाहूँ क्रॉप करना तो यहाँ से क्रॉप का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है ईजिली। ठीक है, तो आप इस तरीके से भी इसको आप एडजस्ट कर लें, उसके बाद कर लें डन। और अगर मैं बात करूँ इसके पिक्सल की तो वो गजब का है। ये देखिए ऐसा लग रहा है जैसे मेरे फ़ोन के कैमरे से भी ज़्यादा बेटर इसका जो है क्लियरिटी है। तो अगर आप इस तरीके से खींच के या स्कैन करके एडोब से किसी को जब आप डाटा को शेयर करेंगे ना, वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और वो उसकी स्टडी कर सकता है। तो ये तो एक एग्जांपल सिंपल सा ये देखिए, उसके बाद एक इसे भी खींचा, ये भी बहुत ही बेटर है। आप यहाँ से चाहें तो इसे रोटेट कर सकते हैं, लेकिन एक ख़ास चीज़ यहाँ पे आपको कलर एडजस्टमेंट का भी ऑप्शन मिल जाता है। अगर मान लीजिए आपका बुक को आप इस तरीके से लेना चाहें ओरिजिनल कलर में, तो ये ओरिजिनल कलर मेरा ऐसा दिखता है। ऑटो कलर की बात करूं तो वो जो है बहुत ही जो इसका जो पर्सनल है ना ख़ास, वो ये वाला है। ठीक है, और अगर मैं आपको बात करूं कलर की तो यहाँ पे आपको कई सारे जो है अलग-अलग किस्म के कलर मिल जाता है, जो कि बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अच्छे क्वालिटी में आपको प्रोवाइड किया जाता है। देख रहे हैं। उसके बाद मैं चाहूँ, आप चाहो तो यहाँ से क्लीन अप भी कर सकते हो इसे, लेकिन मैं क्लीन अप बिल्कुल नहीं चाहता।
इसमें आपको रीसाइज कर सकते हैं इसके साइज़ को अपने अकॉर्डिंग जितना चाहिए आपको उसके हिसाब से आप जो है यहाँ पे साइज़ को ए फोर, आपको लैंडस्केप चाहिए, ए थ्री साइज़ चाहिए, वो आपके हिसाब से जैसा आप चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे एक सिंपल ए फोर रहने दूंगा क्योंकि ए फोर जो है ज़्यादा यूज़फुल साइज़ है, ठीक है। उसके बाद आपको सिंपली करना है, जब ये सारे आपके एडजस्ट हो जाएं तो उसके बाद आप यहाँ से कर सकते हैं सेव। तो जैसे आप सेव बटन पे क्लिक करेंगे, ये जो है आपका एप्लीकेशन जो भी आपने फ़ोटो खींचा है ये जो है आपके फ़ोन में सेव हो जाएगा। आप सभी देख पा रहे होंगे मैंने यहाँ पे इतने सारे जो है इमेज को इस एप्लीकेशन के थ्रू स्कैन किया हुआ है और मैं कई सारे जो है नोट्स बनाता हूँ जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट्स होता है और वो नोट्स मैं अपने स्टूडेंट को प्रोवाइड करता हूँ। जैसे भारतीय संविधान के विदेशी स्तोत्र क्या हैं और विदेशों में जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका, उन सभी के बारे में। तो देख रहे हैं इसकी क्लियरिटी कितना मतलब जेन्युइन आया हुआ है यहाँ पे। तो इस तरीके से आप भी इसको यूज़ कर सकते हैं और मैंने तो इसको खूब और बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया हुआ है। तो इसलिए देखिए अब ये जो हमने इन दोनों को किया था, मैंने यहाँ पे साइज़ को एडजस्ट किया हुआ है इसलिए साइज़ ऐसा आ रहा है। आप चाहें तो साइज़ को चेंज भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। उसके बाद होने के बाद आपको करना है मोर पे क्लिक और उसके बाद कर देना है सेव पेज एज पीएनजी। जैसे आप ये कर देंगे ये जो है पेज आपके फोल्डर में सेव हो जाएगा। ये देखिए page is save your phone photos, photos में सारे पेज चले गए। उसके बाद मोर पे करके आप इन सभी को जो है अपने गूगल ड्राइव में सेव कर सकते हैं एज अ लाइफ टाइम, या फिर आप कॉपी टू डिवाइस अपने डिवाइस में भी ये कॉपी कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और ख़ास तरह का एप्लीकेशन है और बहुत ही ज़्यादा यूज़ होने वाला एप्लीकेशन है। इसलिए ये मेरे फ़ोन में अ, कोई एप्लीकेशन रहे ना रहे, ये मेरा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और ख़ास एप्लीकेशन है, इसलिए जो है मैं इसको अपने फ़ोन में रखता हूँ। तो गाइज़ वीडियो कैसा लगा, अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना और पहली बार हमारे इस चैनल पे आए हो तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। So thank you very much watching this video.